अगर आप physics पढ़ रहे हैं और physics में आपने एक्सपेरिमेंट्स नहीं किए, प्रैक्टिकल्स नहीं किए, तो physics का फील नहीं आता है। physics को फील कराने के लिए, आपकी समझ को और बढ़ाने के लिए मैंने experimental physics से स्टार्ट किया था, जिसमें आज हम एक इंपॉर्टेंट टूल, एक इंपॉर्टेंट डिवाइस वो देखने वाले हैं, वो है multimeter. मल्टी, बहुत सारे बहुत सारे मीटर इसमें, आज हम इसका यूज देखेंगे। लेकिन एक बात ध्यान रहे, अगर आप इसको फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हैं तो एडल्ट सुपरविजन, एक प्रॉपर गाइडेंस जरूरी है, क्योंकि वायर कहीं पे कट हो सकते हैं तो ये आपको करंट दे सकते हैं, तो इसलिए एडल्ट सुपरविजन, प्रॉपर गाइडेंस वो बहुत जरूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं multimeter को कैसे यूज करते हैं। तो ये डिवाइस multimeter, मल्टी बहुत सारे मीटर इसमें, ठीक है। तो पहले इसको समझते हैं। देखो, डिफरेंट टाइप्स के multimeter आपके पास हो सकते हैं, लेकिन अगर आप multimeter सीखना स्टार्ट कर रहे हैं तो ये बेसिक multimeter है, ठीक है। सबसे पहले ये देखिए, ये इसका डिस्प्ले है ऊपर, ये इसकी स्क्रीन है जहां पे वैल्यू आएंगी। यहाँ पे होल्ड का बटन इसमें दिया गया है, जो वैल्यू आएगी अगर आपने होल्ड प्रेस कर दिया तो वैल्यू वही रहेगी। फिर आप इसके टर्मिनल हटा देते हैं तो वैल्यू चेंज नहीं होगी, वही रहेगी होल्ड प्रेस करने के बाद, ठीक है। ये इसका बैकलाइट का बटन है, अगर आप इसको प्रेस करेंगे ये रेड वाला, तो यहाँ स्क्रीन में, इसके डिस्प्ले में लाइट ऑन हो जाएगी, ठीक है। ये जो आपके टू नॉब्स होंगे वो रहेंगे, एक कॉमन पे रहेगा जिसको लोअर पोटेंशियल बोलेंगे, और आपका एक रहेगा वी ओम मिली एम्पियर पे, वोल्टेज ओम मिली एम्पियर पे, ठीक है। अगर आप 10 एम्पियर तक का करंट मेजर कर रहे हैं तो ये कॉमन वाला तो यही रहेगा, लेकिन एक आपका इधर लग जाएगा, ठीक। लेकिन फिर से अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं इसको सीखना तो प्रॉपर गाइडेंस और एडल्ट सुपरविजन वो जरूरी है, अपने आप कहीं ऐसे ही टच मत कर देना, ठीक है। तो ये multimeter, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि इससे अल्टरनेटिंग वोल्टेज जो आपके घर में आता है उसको कैसे मेजर करना है। तो ये जो इसका पॉइंटर दिख रहा है, ये पॉइंटर, ये पॉइंटर आपका होना चाहिए अल्टरनेटिंग वोल्टेज में सेट। तो अल्टरनेटिंग वोल्टेज आप मेजर कर सकते हैं यहां इस रेंज से, इस रेड से और इस दूसरे रेड तक। ये देखिए कैसे पता चलेगा, यहां पे लिखा हुआ है वी वोल्टेज, और ये साइन बना हुआ है एसी का, ये वाला साइन, ये एसी का साइन है, ये एसी का साइन है जो आपको ऐसा दिख रहा है, ये ऐसा, ये एसी का सिंबल है अल्टरनेटिंग करंट का, ठीक है। तो ये, ये आपका अल्टरनेटिंग वोल्टेज कहां से कहां तक, इस रेड से और ये वाले रेड तक। तो जो आपके घर में जो अल्टरनेटिंग वोल्टेज आ रहा है, सपोज वो हमें मेजर करना है, तो क्या करना है, इस पॉइंटर को, ये देखिए पॉइंटर अभी ऑफ में है, ये एरो ऑफ में है, तो इस पॉइंटर को अल्टरनेटिंग वोल्टेज में सेट कर दीजिए। तो मैंने इसको सेट कर दिया, क्योंकि घर में कितना आता है, 220 या 220 से ज्यादा ही आएगा, 230 तक। तो इसको 600 पे आप सेट कर दो, 600 पे। अगर आप इसको 200 पे सेट करते हैं और फिर ये अपने नॉब लेके जाते हैं तो ये 1 दिखा देगा।
कैसे वो क्या दिखाएगा वो मैं अभी समझा दूंगा आपको। लेकिन क्या किया आपने, अगर आपने घर में अल्टरनेटिंग वोल्टेज मेजर करना है कितना आ रहा है, तो ये ले गए हम इसको 600 पे पॉइंटर को। नॉब कहां कनेक्ट रखने हैं, एक कॉमन पे और एक वोल्टेज ओम मिली एम्पियर पे, ठीक, इस पे, ठीक है। अब क्या करना है, अब इसको आपने ऐसा ही रखा और ये एडेप्टर है जिसको मैंने एसी से कनेक्ट किया है, इस एडेप्टर को ये एक्सटेंशन कनेक्ट किया है एसी सप्लाई से, मैंने ऑन किया, ठीक है। मैं सिंपल इसको यहां आपको डाल देना है ऐसे, लेकिन ध्यान रहे कि वायर कट ना हो, एडल्ट सुपरविजन में करें तो ज्यादा अच्छा होगा। सिंपल ये यहां मैंने डाल दिया, तो ये कितना दिखा रहा है देखिए 228। मैं लाइट ऑन करता हूं, 228 वोल्ट इस टाइम यहां पे आ रहा है। इस टाइम हमें 228 वोल्ट यहां पे मिल रहा है। अगर मैं इसको 200 पे सेट कर देता तो ये देखिए 200 पे ये 1 दिखा देगा, क्योंकि यहां पे 228 आ रहा है तो 200 तक का ही इस पोजीशन में ये मेजर कर सकता है अल्टरनेटिंग वोल्टेज। तो ये अच्छा था कि हम इसको 600 लिमिट तक का लेके जाते। तो ये देखिए 228 यहां पे अभी आ रहा है, 228 वोल्ट अल्टरनेटिंग वोल्टेज, ठीक है। अब ये तो हो गया अल्टरनेटिंग वोल्टेज। अब इससे डीसी वोल्टेज कैसे मेजर करना है, डीसी वोल्टेज कैसे मेजर करना है multimeter से, तो फिर से नॉब्स आपके वहीं रहेंगे कॉमन पे और एक वोल्टेज ओम मिली एम्पियर पे। तो ये वाला जो है ये पॉजिटिव हो गया और ब्लैक वाला आपका नेगेटिव हो गया, ठीक है। अब आपको पॉइंटर कहां सेलेक्ट करना है, क्योंकि आप डीसी मेजर करने जा रहे हैं तो डीसी वोल्टेज के अंदर, तो डीसी वोल्टेज कहां है, आपको दो पैरेलल स्ट्रेट लाइंस दिखेंगी, ये डीसी वोल्टेज की रेंज है। तो ये वाले, ये वाले रेड से और ये वाले रेड तक डीसी वोल्टेज है, ठीक है। तो मैं इसको लेके जा रहा हूं, आप कहीं भी लेके जाइए, 600 पे, 200 पे, 20 पे, 2 पे, अगर वो 1 दिखा देगा तो इसका मतलब आपको रेंज बढ़ानी पड़ेगी। तो मैं इसको 200 पे लेके जा रहा हूं यहां पे, ठीक है। रेड वाला मेरा पॉजिटिव है और ब्लैक वाला मेरा नेगेटिव है। अब मैं ये इसका पॉजिटिव है बैटरी का, ये छोटा वाला जो आपको दिख रहा है ये पॉजिटिव है, तो मैंने पॉजिटिव पॉजिटिव पे किया और नेगेटिव नेगेटिव पे किया, तो कितना वैल्यू दिखा रहा है देखिए 8.2। तो इस बैटरी का वोल्टेज है 8.2। तो सिंपल कुछ नहीं करना, आपको ये दोनों नॉब ऐसे लगा देना, तो ये 8.2 दिखा रहा है। अगर मैं ये चेंज कर दूं, ये इधर और ये इधर, अब देखिए माइनस एट पॉइंट टू, वैल्यू तो वही रहेगी, बदलेगी नहीं, लेकिन ये माइनस ये दिखा रहा है कि प्लस वाला आपने बैटरी के माइनस पे टच कर दिया, बस ये डिफरेंस है। बाकी वैल्यू तो इसकी 8.2 वोल्ट ही है। तो इस बैटरी का वोल्टेज 8.2 वोल्ट। ऐसी कोई सेल आपके घर में, टॉर्च का सेल है आपके पास, जो वॉच होती है घर में उनका सेल है, क्लॉक का सेल है, तो आप उसका यहां से वोल्टेज मेजर कर सकते हैं with the help of multimeter. Simple ऐसे टच कर दीजिए, जैसे इस केस में दिखा रहा है 8.2, तो इस बैटरी का वोल्टेज, इस सेल का वोल्टेज है 8.2 वोल्ट।
मैं फिर से डायरेक्ट करंट वोल्टेज मेजर करना चाहता हूं, लेकिन इस समय बैटरी एलिमिनेटर का। बैटरी एलिमिनेटर क्या करती है, इससे पहले मैंने बताया था आपको, it converts alternating current into direct current, जो आपको यहां से मिलेगा, रेड वाला पॉजिटिव, ब्लैक वाला नेगेटिव। ये पॉइंटर है बैटरी एलिमिनेटर का, ये इसका वोल्टेज चेंज कर रहा है जीरो पे, मतलब यहाँ से जीरो वोल्ट मिल रहा है आपको, टू पे यहाँ से टू वोल्ट डायरेक्ट करंट मिल रहा है, फोर पे फोर के आसपास ये मिल रहा है, ठीक है। तो मैंने जीरो पे सेट कर दिया। मैंने देखना है यहाँ से कितना मुझे वोल्टेज मिल रहा है, तो मैं क्या यूज करूंगा, multimeter, जिसके दोनों नॉब फिर से यहीं पर रहेंगे, एक कॉमन पे और एक वोल्टेज ओम मिली एम्पियर पे, मतलब ये वाला पॉजिटिव और ये वाला नेगेटिव, ब्लैक नेगेटिव, रेड वाला पॉजिटिव, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे डायरेक्ट करंट वोल्टेज मेजर करना है, तो मैं इसको लेके चले जाऊंगा किस पे, ये वोल्ट मीटर पे, लेकिन डीसी वाला, डीसी वाला कैसे पता, ये पैरेलल स्ट्रेट लाइंस, मैं इसको 20 पे ले गया ऐसे, ठीक। अब क्या करना है, अगर मुझे वोल्टेज मेजर करना है, सिंपल, ये प्लस वाला प्लस पे मुझे डालना है और नेगेटिव वाला नेगेटिव पे, तो ये प्लस वाला प्लस पे आ गया ऐसे और माइनस वाला माइनस पे ऐसे। देखिए अभी जीरो है तो यहाँ भी जीरो दिख रहा है। मैं इसको आगे बढ़ाता हूँ तो ये दिख रहा है 2.9, मतलब यहाँ से मुझे 2.9 वोल्ट मिल रहा है। मैं इसको और आगे बढ़ाता हूँ, यहाँ से देखिए 5.15 कैसा है, डायरेक्ट करंट वोल्टेज है। 6 पे ले गया तो ये लगभग मुझे 7.16 यहाँ से मिल रहा है। 8 पे ले गया तो ये देखिए कितना मिल रहा है, 9.58। तो यहाँ से इन दोनों टर्मिनल से 9.58 या 9 पॉइंट, हाँ 9.58 स्टेबल हो गया, 9.58 डायरेक्ट करंट वोल्टेज मिल रहा है, ठीक। तो ये हो गया। ऐसे आप इससे वोल्टेज मेजर कर सकते हैं। तो एक फंक्शन तो ये है इसका, एक तो है कि आप अल्टरनेटिंग वोल्टेज मेजर करिए घर में, और एक है डायरेक्ट वोल्टेज मेजर करिए। सिंपल आपको दोनों टर्मिनल डाल देना है जहां से आपको वोल्टेज मेजर करना है, ठीक है। अब बात करते हैं कि इससे रेजिस्टेंस कैसे मेजर किया जा सकता है, अब उसको देखते हैं। अब देखते हैं multimeter से कैसे रेजिस्टेंस मेजर करना है। तो सबसे पहले नॉब यहीं पे रहेंगे कॉमन पे और वोल्टेज ओम मिली एम्पियर पे। अब आपको अपना पॉइंटर लेके जाना है रेजिस्टेंस की रेंज में। रेजिस्टेंस की रेंज का कैसे पता चलेगा, तो ये ओम लिखा हुआ है, तो इस रेड से और ये रेड तक आप रेजिस्टेंस मेजर कर सकते हैं। तो मैं इसको ले गया स्लाइड करके, पहले सपोज 200 पे, यहाँ पे मैंने इसको सेट कर दिया, ठीक है। आपको इस वायर का रेजिस्टेंस फाइंड करना है, तो इसके टर्मिनल पे ये कनेक्ट कर दीजिए नॉब्स। तो एक यहाँ पे मैंने टच कर दिया इधर, और एक मेरा हो गया यहाँ पे। तो ये वायर का रेजिस्टेंस है हमारे पास 1.8 ओम, 1.8 ओम में फिक्स हो गया, 1.8 ओम। अब हमारे पास एक रजिस्टर है, हमें इसका रेजिस्टेंस फाइंड करना है। पहले कलर कोड से कर लेते हैं, ठीक, फिर हम करेंगे multimeter से। तो मैं इसका कलर आपको बता देता हूँ। इसमें पहले हमारे पास कलर है ब्राउन, और उसके बाद है हमारे पास इसमें black, and after black we have orange, and finally गोल्ड। तो ब्राउन के लिए क्या करते हैं, ब्राउन के लिए हम नंबर यूज करते हैं वन, ब्लैक के लिए जीरो एंड ऑरेंज के लिए ten to the power three, gold के लिए टॉलरेंस फाइव परसेंट। तो इसका अगर रेजिस्टेंस लिखें तो वो कितना आएगा, रेजिस्टेंस आएगा इसका ब्राउन वन ब्लैक ये टेन हो गया ये into multiplier orange ten to the power three ohm, ten to the power three ohm plus minus five percent, तो ये आना चाहिए। तो अगर इसको के ओम में बोलें तो रेजिस्टेंस कितना हो गया, लगभग ये हो गया हमारे पास टेन के ओम, टेन के ओम, के ये हमारे पास ten to the power three, ten into ten to the power three ohm, ठीक है। ये मैंने कलर कोड से आपको बताया, multimeter से इसको फाइंड करने जाते हैं। मैंने पॉइंटर रखा हुआ है पहले 200 पे, इतना तो पक्का है ये 200 पे आएगा नहीं। क्या आएगा 200 पे वो मैं आपको बता देता हूँ। ये 200 तक ही अभी मेजर कर सकता है, 200 ओम तक। तो मैंने इसको टच किया, फिर से वैसे ही ये आ गया मेरे पास, ये देखिए कुछ आ रहा है इसमें, नहीं वन ही दिखा रहा है, तो इसका मतलब आगे चलना पड़ेगा। मैं टू के पे ले गया, टू के का मतलब टू थाउजेंड ओम। अब यहाँ पे जो वैल्यू आएगी, मैं इसमें ये बैकलाइट ऑन करता हूँ, यहाँ पे जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि के में लेके गए। टू के में देखते हैं क्या आता है। टू के में भी ये वैल्यू शो नहीं कर रहा है इसकी, टू के रखने पे पॉइंटर को टू के पोजीशन में रखने पे वैल्यू शो नहीं हो रही है। अब मैं ट्वेंटी के पे ले गया, अब ट्वेंटी थाउजेंड ओम तक के मेजर हो सकते हैं। तो मैंने टच किया तो ये देखिए कितना दिखाता है, ये हमारे पास आ रहा है nine point seven four K ohm. कितना आया multimeter से, ये आया nine point seven four K ohm. हमने जो कलर कोड से देखा था, कलर कोड से कितना आया था, टेन के ओम, टेन के ओम, तो बहुत करीब है, बहुत पास है। और हमने पहले बता दिया था मैंने आपको गोल्ड है इसमें, तो फाइव परसेंट का इसमें टॉलरेंस है, एरर है, ऊपर नीचे वैल्यू हो सकती है, ठीक है। तो ये तो था रजिस्टर का। तो सिंपल कैसे रजिस्टर का रेजिस्टेंस फाइंड करना है, इसको सेलेक्ट, इसको पॉइंटर को लेके जाइए ओम की रेंज में, जो आपको रेंज चाहिए वो सेलेक्ट कर दीजिए। नहीं भी पता है कि रजिस्टर का रेजिस्टेंस कितना है तो 200 से स्टार्ट कर दो, वन आता रहेगा, तो मतलब रेंज बढ़ाते रहो और सिंपल इसको ऐसे टच कर दो, ठीक, ठीक है। चलिए अब मैं बताता हूँ रियोस्टेट का। अब मैं रियोस्टेट का रेजिस्टेंस फाइंड करके आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले नॉब वहीं रहेंगे और मैंने पॉइंटर सेलेक्ट कर दिया टू के पे, टू के, तो जो भी वैल्यू आएगी उसको थाउजेंड से हम मल्टीप्लाई कर लेंगे क्योंकि के पे हमने सेलेक्ट किया थाउजेंड पे, ठीक है। अब देखिए मैंने एक पॉइंट यहाँ कनेक्ट किया इसका यहाँ पे, और एक टर्मिनल मैं यहाँ कनेक्ट करूँगा। तो मैंने बताया था अगर ऐसे कर देंगे तो ये वेरिएबल रेजिस्टर बन जाएगा और करंट यहाँ से होते हुए इधर जा रहा होगा, ठीक है। ये कैसी पोजीशन इसकी होगी, ये होगी करंट यहाँ से सीधा नीचे उतरेगा, तो मिनिमम रेजिस्टेंस पोजीशन, क्योंकि इस वायर में नहीं जाएगा, यहाँ कुछ नहीं है। तो देखते हैं कि रेजिस्टेंस कितना आता है इसका। मैं इसको यहाँ ले गया, ये देखिए रेजिस्टेंस कितना आ रहा है, लगभग zero, zero point zero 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 means zero, ठीक। अब मैं जैसे ही इसको यहाँ स्लाइड करूंगा तो रेजिस्टेंस बढ़ना चाहिए। चलिए देखते हैं कि इंक्रीज होता है क्या।
ये देखिए रेजिस्टेंस बढ़ रहा है क्या, बिल्कुल ठीक। अभी कितना वैल्यू हो गई, पॉइंट जीरो फाइव सेवन नहीं, क्योंकि के पे किया है हमने तो फिफ्टी सेवन ओम। अब देखिए ninety six, one hundred ten, one hundred thirty, one forty, मैं इसको इधर लेके जाऊंगा और जब मैं फाइनली यहाँ पहुंचूंगा तो करंट यहाँ से यहाँ कुछ नहीं है, नहीं जाएगा, यहाँ से नीचे इधर आ जाएगा। तो मतलब मैक्सिमम रेजिस्टेंस पोजीशन होनी चाहिए। तो मैं इसको स्लाइड करके इधर ले गया, ये क्या मैक्सिमम रेजिस्टेंस पोजीशन आ गई, ये देखिए सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस इसका अभी हो गया। और कितना हो गया, ये हो गया four four nine ohm. Point four four nine means ये पॉइंट फोर फाइव जीरो हो गया, point four five zero into thousand means four fifty ohm, ठीक। अब मैं अगर इसको एक को यहाँ कर दूं यहाँ और एक यहीं रखूं तो ये कैसी पोजीशन होगी, मिनिमम रेजिस्टेंस, क्योंकि करंट यहाँ से सीधा नीचे उतर जाएगा। तो ये देखिए मिनिमम रेजिस्टेंस जीरो। और अगर मैं इसको इधर स्लाइड करूं तो रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा, बिल्कुल हो रहा है। और मैं फाइनली जब यहाँ आ जाऊंगा तो मैक्सिमम रेजिस्टेंस पोजीशन हो जाएगी अब। तो ये देखिए कितना हो गया, ये ये हो गया हमारे पास 450 ओम। करंट यहाँ से होता हुआ यहाँ से और यहाँ से इधर आ गया। लेकिन अगर मैं यहाँ कनेक्ट रखूँ तो रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहेगा, ये देखिए 450 ओम। चाहे मैं इसको ये पोजीशन पे कर दूं या मैं इसको ये पोजीशन पे कर दूं, 450 ओम, ये देखिए 450 ओम। तो ये जब पॉइंट आप कनेक्ट करते हैं तो ये रियोस्टेट फिक्स्ड रेजिस्टेंस का हो जाता है, ठीक है। तो इसका मैक्सिमम रेजिस्टेंस है 450 ओम, ठीक हो गया। चलिए ये भी आपको फाइंड करना आ गया। तो ऐसे हम रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करते हैं, रेजिस्टेंस की रेंज में इसको लेके चले जाना है। अब कैपेसिटर को चेक करते हैं multimeter से, लेकिन सबसे पहले प्रिकॉशन ये लेना है कि कैपेसिटर डिस्चार्ज हो। इसको डिस्चार्ज करने के लिए किसी टेस्टर से इसको कनेक्ट कर दीजिए, किसी कंडक्टर से कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद multimeter का पॉइंटर इस पोजीशन में लेके आ जाइए जहाँ पे ये सिंबल आपको दिख रहा हो, ठीक है। अब कैपेसिटर, ये पोलर कैपेसिटर है, इसका ये नेगेटिव टर्मिनल है, ये माइनस लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं जो छोटा वाला होता है वो नेगेटिव टर्मिनल होता है। अब नेगेटिव इसका ये है, ये वाला नेगेटिव है, तो नेगेटिव नेगेटिव से पॉजिटिव पॉजिटिव से देखते हैं क्या होता है। देखो ये वैल्यू देखो बढ़ रही है, 400, 500, 700, 800, 900, 1000। तो अगर वैल्यू बढ़ रही है इसका मतलब कैपेसिटर सही है, ये चार्ज हो गया। चार्ज क्यों हुआ? क्योंकि multimeter के अंदर बैटरी है, तो ये चार्ज हो गया। तो ये कैपेसिटर हमारा सही है। अब हम मेजर करते हैं करंट multimeter से, लेकिन इस टाइम पे नॉब मैंने एक यहाँ लगाया, एक तो कॉमन पे ही रहेगा वो तो ठीक है, लेकिन मैंने यहाँ पे लगाया क्योंकि मैं हाई करंट मेजर करने वाला हूँ 10 एम्पियर डीसी में, ठीक है। अब जो आपका पॉइंटर है वो आपको मीटर एमीटर की रेंज में लेके आना है। ये रेंज एमीटर की है, देखिए यहाँ से और यहाँ तक, ये ए और पैरेलल स्ट्रेट लाइंस हैं जो बता रही हैं कि ये डीसी करंट है। तो मैं इसको लेके आया क्योंकि हाई करंट है, 10 एम्पियर तक लेके आ गया मैं, ठीक है।
अब देखिए एमीटर हमेशा सीरीज में लगता है, तो मैंने यहाँ पे सर्किट बनाया है, रियोस्टेट यूज़ किया है फॉर रेजिस्टेंस, और ये हमारे बैटरी है, सोर्स है। यहाँ से देखिए ये करंट ऐसे जा रहा होगा, यहाँ से कनेक्शन ये इधर, या तो मैं इधर करूँ या तो इधर, तो मैं इधर कनेक्ट करने वाला हूँ। एमीटर हमेशा सीरीज में लगेगा, तो मैं जो ये सर्किट बन रहा है इसमें करंट मेजर कर रहा हूँ। एक मैंने यहाँ किया, अब मैं जैसे ही यहाँ टच करूँगा देखते हैं यहाँ पे कितना करंट ये शो होता है। तो मैंने यहाँ टच किया, ये देखिए पॉइंट एट एट एम्पियर के करीब इस सर्किट में करंट है। ओके, हमें सर्किट की कंटिन्यूटी चेक करनी है, सर्किट कंटिन्यूस है या नहीं, सर्किट कहीं पे ब्रेक तो नहीं है। तो इसके लिए पॉइंटर को ये स्लाइड करते हुए यहाँ पे लेके आना है, जहाँ पे आपको ऐसा सिंबल दिखाई देगा, साउंड जैसा ऐसा सिंबल। तो इसमें क्या करना है, हमें देखना है कि ये सर्किट कंटिन्यूस है या नहीं। तो हमने एक देखिए ये वायर देखिए, पहले ये वायर यहाँ से होते हुए, ये वायर ऐसे यहाँ से और यहाँ से रियोस्टेट से यहाँ कनेक्ट है। हमने देखना है कहीं ये वायर बीच में ब्रेक तो नहीं है, ये कनेक्शन कंप्लीट है या नहीं। तो एक टर्मिनल हमने यहाँ कनेक्ट किया और एक टर्मिनल हमने इधर कनेक्ट किया, तो आपको एक बजर की साउंड आएगी। ये देखिए multimeter से बजर की साउंड आएगी, फिर से सुनिए। अगर आपको बजर की साउंड आती है इसका मतलब सर ये कनेक्शन कंप्लीट है, ये कनेक्शन कंटिन्यूस है। ठीक है, मैं इसको इस वायर पे टेस्ट करता हूँ, मुझे देखनी है ये वायर सही है या नहीं। ओके, अब मुझे देखना है ये वायर सही है या नहीं, ये कहीं बीच में डैमेज तो नहीं है। तो फिर से एक टर्मिनल यहाँ टच किया, एक और एक इधर, बजर की साउंड आ रही है, इसका मतलब ये वायर बीच में डैमेज नहीं है। बजर की साउंड तब आएगी जब ये कनेक्शन कंप्लीट होगा, कंटिन्यूस होगा, बीच में ब्रेक नहीं होगा। अब मुझे ये वायर टेस्ट करनी है, तो मैंने एक यहाँ टच किया, एक यहाँ टच किया, क्या बजर की साउंड आ रही है? बिल्कुल नहीं। तो ये वायर बीच में ब्रेक है, ये वायर कहीं पे टूटी हुई है। तो हम देखते हैं कहाँ पे टूटी हुई है, तो ये देखिए ये यहाँ पे ब्रेक है। तो ऐसे आप चेक कर सकते हैं, जो कनेक्शन कंटिन्यूस नहीं होगा वहाँ पे बजर की साउंड नहीं आएगी। देखिए यहाँ पे कोई साउंड नहीं है, लेकिन जो कनेक्शन सही होगा, कंटिन्यूस होगा, जैसे वायर सही है तो बजर की साउंड आएगी। ये तो सर्किट की कंटिन्यूटी हम multimeter से चेक कर सकते हैं। इसके और भी सारे फंक्शन हैं, हम ट्रांजिस्टर इससे चेक कर सकते हैं, डायोड इससे चेक कर सकते हैं, लेकिन वो मैं तब आपको एक्सप्लेन करूंगा जब आप ट्रांजिस्टर डायोड इनको समझ जाएंगे। So that is enough. Practicals करते रहिए, एक्सपेरिमेंट करते रहिए। Thank you.